ओके सो हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करने वाले हैं कलर Tubes के बारे में। कलर Tubes जो हम लोग hair colour करने के लिए यूज करते हैं, चाहे वो लॉरियल का हो, शॉर्सकॉफ का हो, वेला का हो। तो दोस्तों आप लोग को पूरा डिटेल में ये चीजें पता रहनी चाहिए कि हमारे कलर Tubes में कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स होते हैं, हमारे कलर Tubes बने कैसे हैं, कलर Tubes हमारे दिखते कैसे हैं, और हाँ हमारा कलर Tubes जिसमें कौन-कौन से टाइप्स हैं, उसका mixing Ratio क्या है, और हमारे कलर Tubes को हम रीड कैसे करें, और सबसे मेन बात कि हमारे कलर ट्यूब में जो डेप्थ है, जो रिफ्लेक्शन है, वो कितना परसेंट डेप्थ है और कितना परसेंट हमारे हेयर ट्यूब में रिफ्लेक्शन है। ये सारा कुछ दोस्तों आप लोग को डिटेल में पता रहना चाहिए। अगर आप लोग एक अच्छा हेयर स्टाइलिस्ट बनना चाहते हो तो आप लोग के अंदर ये पूरा डिटेल नॉलेज रहना चाहिए हमारे कलर Tubes के बारे में। तो चलिए दोस्तों आज इसी टॉपिक पर बात करेंगे हम लोग। तो दोस्तों वीडियो पर लास्ट तक बने रहना ताकि आप लोग को पूरा अच्छे तरीके से समझ में आए। कलर से रिलेटेड हमने बेसिक टू एडवांस लेवल का जो हमने ट्रेनिंग स्टार्ट की है उसमें का आज हमारा है थर्टी पार्ट, जो कि आप लोग आज सीखने वाले हो कलर Tubes के बारे में। दोस्तों इसके पहले आप लोग ने अभी तक देखा कि जो हमारा कलर व्हील होता है वो कलर व्हील में हमारे कितने कलर होते हैं, प्राइमरी कलर कितने होते हैं, सेकेंडरी कलर कौन-कौन से होते हैं और हमारे टर्शियरी कलर कौन-कौन से होते हैं, और then neutralising किस तरह से की जाती है कलर की वो भी हमने सिखाया। और उसके बाद में हमारे जो बेस कलर होते हैं एक से लेकर दस पार्ट तक, जो कि हमारे पूरे डिटेल में मैंने आप लोगों को पूरा टॉपिक्स बताया। उसके बाद में रिफ्लेक्शन कौन-कौन से होते हैं और सारी कंपनियां जो भी ब्रांड है, जो कि वेला हो गया, शॉर्सकॉफ हो गया, लॉरियल हो गया, ये तीनों के हमने जो रिफ्लेक्शन है, जो टोन्स है, जो हम जिसे हम फैशन शेड बोलते हैं, वो उसके बारे में भी आप लोग को मैंने पूरा डिटेल में बता दिया है। अगर अभी तक आप लोग ने 27, 28 और 29 वाले पार्ट्स नहीं देखे तो जाकर देखिए, कलर के बेसिक टू एडवांस लेवल को जो हमने ट्रेनिंग स्टार्ट की है उसमें पूरा डिटेल में हमने बताया है। और आज का जो हमारा है थर्टी पार्ट, जो कि हमारा तीसवां पार्ट है, और आज के इस पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कलर Tubes के बारे में। तो चलिए हम कलर Tubes के बारे में पूरा टॉपिक स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर चैनल पर पहली बार विजिट किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि इतना ज्यादा नॉलेजेबल वीडियो दोस्तों और कहीं नहीं मिलने वाला। तो आप लोग ने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, और जिन लोगों ने नहीं किया उन लोगों को प्लीज फिर से एक बार बोलना चाहूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि दोस्तों काफी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। और हाँ दोस्तों लाइक कर लेना, क्योंकि लाइक तो आप लोग करते हो और लाइक करने से मुझे पता चलता है कि आप लोग कितना ज्यादा प्यार दिखा रहे हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा कलर Tubes के ऊपर जो टॉपिक लेके आए हैं पूरा डिटेल में। तो कलर के इस टॉपिक में हम लोग सबसे पहले बात करेंगे कि हमारा कलर Tubes दिखता कैसे है। तो आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हो, चाहे लॉरियल का हो, वेला का हो, चाहे शॉर्सकॉफ का हो, हमारा कलर Tubes इस तरह दिखता है। और इस कलर Tubes को आप लोग डायरेक्टली हेयर्स पर लगाकर कलर नहीं कर सकते, क्योंकि इसे मिक्स करने के लिए आप लोग को चाहिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड। हाइड्रोजन पेरोक्साइड यानी कि डेवलपर, और इस डेवलपर को मिक्स करने के बाद ही ये कलर एक्टिव होता है। Then उसके बाद में आप लोग हेयर्स पर कलर करोगे तो ये अच्छी तरीके से आप लोग का एक परमानेंट और एक अच्छा सा रिजल्ट दे पाएगा। तो आप लोग ने देख लिया कि हमारा कलर ट्यूब कैसा है। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि कलर Tubes में क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स होते हैं। तो सबसे पहले आज हम लोग सिर्फ कलर Tubes के बारे में बात करेंगे, जो इसमें मिक्स होता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड। इसका हम लोग नेक्स्ट टॉपिक लेकर आएंगे जिसमें हम लोग डेवलपर के बारे में यानी कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड के बारे में पूरा डिटेल में बात करेंगे। फिलहाल आप लोग सिर्फ इतना जान लीजिए कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड और हमारा जो कलर ट्यूब है ये दोनों जब मिक्स होता है तभी एक्टिव होने के बाद में कलर कर पाते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि इसमें जो जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं, तो इसमें सबसे पहले आप लोग देखोगे कि हमारे कलर ट्यूब में होता है अमोनिया oxidant agent, artificial pigment और केयरिंग एजेंट। ये चार इंग्रेडिएंट्स हमारे कलर ट्यूब्स में होते हैं। और अब मैं आप लोग को बताऊंगा कि ये चारों चीजें वर्क कैसे करती है। तो सबसे पहले जो अमोनिया है, अमोनिया हमारे हेयर्स के जो लेयर है, जब से टॉप वाला लेयर यानी कि क्यूटिकल, उसे स्वेल करता है। स्वेल करने से हमारा जो क्यूटिकल है वो ओपन हो जाता है। Then उसके बाद हमारा जो ऑक्सीडेंट एजेंट है, ऑक्सीडेंट एजेंट हमारे हेयर्स की जो पिगमेंट्स है उसे निकाल देता है। Then हमारा जो आर्टिफिशियल पिगमेंट्स है वो उसकी जगह ले लेता है, यानी कि कोटेक्स में हमारे पिगमेंट्स को जब ऑक्सीडेंट एजेंट निकाल देता है तब हमारे पिगमेंट्स की जगह पर हमारा आर्टिफिशियल पिगमेंट वहां पर जगह ले लेता है। Then उसके बाद में जो हमारा फोर्थ वाला है केयरिंग एजेंट, वो केयरिंग एजेंट हमारे हेयर्स को एक शाइन और अच्छी तरीके से रिपेयर कर देता है, जिससे ये चारों इंग्रेडिएंट्स हमारे कलर्स को बहुत ही बेहतरीन सा एक परमानेंट कलर दे पाते हैं। तो अमोनिया और ऑक्सीडेंट एजेंट, then उसके बाद में आर्टिफिशियल पिगमेंट और केयरिंग एजेंट, ये चारों जो हमारे हैं बहुत ही डिटेल में हमारे ट्यूब्स के जो अंदर इंग्रेडिएंट्स है ये वर्क करते हैं हमारे हेयर्स के ऊपर। अब हम बात करेंगे कि हमारे ट्यूब्स कौन कौन से टाइप्स के होते हैं। तो सबसे पहले तो आप लोग को पता होगा कि हमारे हेयर्स में जो बेस कलर होते हैं यानी कि सिंगल नंबर होते हैं वन टू थ्री फोर ऐसे टेन तक जो हमारे बेस कलर होते हैं, जिसे हम बोलते हैं इंटरनेशनल कलर चार्ट। तो ये जो हमारा इंटरनेशनल कलर चार्ट, ये तो सबसे पहले हमारा बेस कलर हो गया। इससे हम लोग हेयर कवरेज करने के लिए यानी कि ग्रे हेयर से उसे कवरेज करने के लिए भी हम इसे यूज करते हैं, यानी कि चार नंबर हो गया, फाइव नंबर हो गया। तो ये तो हमारा हो गया बेस कलर। Then हमारा सेकंड वाला कलर आता है, वो होता है हमारा रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन यानी कि आप लोग सिर्फ रिफ्लेक्शन भी बोल सकते हो, जिसे कि जीरो डैश डबल वन, ये हमारा जो है न्यूट्रलाइजिंग करने का भी काम करता है, या फिर जीरो डैश डबल टू बोल सकते हैं, जीरो डैश डबल थ्री, ये सिर्फ रिफ्लेक्शन है। जो हमारा बेस है, बेस की जगह पर यहाँ पर जीरो लगा हुआ है। Then उसके बाद में हमारा जो बेस और प्लस रिफ्लेक्शन दोनों होता है, जैसे कि eight point three four, seven point three five, ये सारी चीजें जो है ये हमारा बेस प्लस रिफ्लेक्शन है, इसे हम लोग बोल सकते हैं एक प्रॉपर तरीके से हमारा कलर ट्यूब। Then उसके बाद में हमारा एक आता है स्पेशल हमारा अल्ट्रा ब्लॉन्ड, जो हाई लिफ्ट देता है, जैसे कि बाकी की कंपनियां भी बनाती है ट्वेल्व नंबर, लेकिन हमारा जो लॉरियल है वो इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन यहाँ तक कि पूरे तीन नंबर बनाते हैं। सारी कंपनियां नहीं बनाती है, सारी कंपनियां सिर्फ ट्वेल्व तक ही बनाती है। हमारा लॉरियल इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन तक हमारा हाई लिफ्ट वाले कलर बनाती है। Then उसके बाद में आता है हमारा ammonia free colour. Ammonia free colour जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, इसमें अमोनिया नहीं रहता, अमोनिया की जगह पे होता है एम ई ए, ये हमारा अमोनिया की जगह ले लेता है। और ये इसका जो डेवलपर आता है, इसका डेवलपर भी अलग आता है। आप लोगों ने लॉरियल का जो सुना होगा कि इनोवा कलर आता है, ये इनोवा कलर ही हमारा अमोनिया फ्री कलर है। ये जिनके स्किन सेंसिटिव होते हैं, जिन्हें ज्यादा प्रॉब्लम होता है स्किन पर कोई केमिकल लगने से, तो उनके लिए ये अमोनिया फ्री कलर यूज किया जाता है। जैसे कि आप लोग ने लॉरियल में इनोवा सुना है, उसी तरह वेला में आता है कलर टच, और then उसके बाद में शॉर्टस्कोप में आता है इंसेंसिटी।
ये तीनों ब्रांड में हमारा अमोनिया फ्री कलर मिलते हैं। कलर ट्यूब्स में mixing Ratio क्या होती है, यानी कि जो हमारा डेवलपर है उस डेवलपर का और हमारे ट्यूब्स का mixing Ratio क्या होगा। तो आप लोग को बता दूं कि जो भी कलर ट्यूब्स होते हैं उस पर मेंशन किया रहता है इसका जो भी हमारा mixing Ratio होता है। जैसे कि लॉरियल पर होता है one is to one in the half, यानी कि जितना आप लोग क्रीम लोगे उसका डेढ़ गुना लेना है आप लोग को डेवलपर। यानी कि अगर ट्वेंटी ग्राम आप लोग ने लिया है क्रीम, अपना क्रीम कलर ट्यूब, तो आप लोग का जो डेवलपर होगा वो डेवलपर आप लोग का होगा थर्टी ग्राम। तो दोस्तों इसी तरह one is to one in the half का हमारा लॉरियल का होता है। Then अगर आप लोग streax में जाओगे तो streax में होता है वन is to one. उसके बाद में अगर आप लोग शॉस्कॉफ में जाओगे तो शॉस्कॉफ में होता है वन is to one. तो सबके अलग अलग होते हैं और सबके बॉक्स पे जो mixing Ratio होता है वो मेंशन किया होता है। तो आप लोग जब भी कलर करें, अगर आप लोग को समझ में नहीं आ रहा है इसका mixing Ratio क्या है, तो आप लोग बॉक्स पर देख सकते हो, वहां पर बहुत ही प्रॉपर तरीके से mixing Ratio मेंशन किया होता है। तो दोस्तों हमेशा ध्यान रखिए, mixing Ratio का मतलब यही होगा कि जितना आप लोग को ट्यूब लेना है उसका जो भी mixing Ratio दिया गया है उसका अपोजिट में टू दिया है या फिर one is to one in the half दिया है या फिर वन is to one दिया है, उस हिसाब से आप लोग को डेवलपर यूज करना है। तो यह तो हो गया हमारी mixing Ratio की बात। अब हम यहाँ पर आएंगे कि हमें हमारा जो कलर ट्यूब है उसे रीड कैसे करना है। तो लॉरियल को हमें किस तरह से रीड करना है, तो जैसे कि आप लोग का लॉरियल का हो गया सेवन पॉइंट थ्री फाइव, तो अगर आप लोग को इसे रीड करना है तो सबसे पहले आप लोग को रिफ्लेक्शन का नाम लेना है, then आप लोग का लास्ट में बेस सेट का नाम आएगा। जैसे कि हमने लॉरियल का एक ट्यूब लिया तो उसे अगर आप लोग को रीड करना है सेवन पॉइंट थ्री फाइव, तो उसे हम लोग रीड करेंगे मोहगनी गोल्ड मीडियम ब्लॉन्ड। अगर आप लोग के पास में वेला या शॉस्कॉफ का है तो वहां पर सबसे पहले बेस का नाम लिया जाता है, then उसके बाद में रिफ्लेक्शन। जैसे आप लोग ने वेला का सेवन स्ट्रोक सेवन फाइव लिया तो आप लोग उसे रीड करोगे मीडियम ब्लॉन्ड ब्राउन मोहगनी, इस तरह से आप लोग उसे रीड करोगे। शॉस्कॉफ में भी सेम आप लोग को उसी तरह रीड करना है जिस तरह से वेला का किया, पहले बेस का नाम लेना है then reflection का। बस लॉरियल में आप लोग को पहले रिफ्लेक्शन का नाम लिया जाता है, then उसके बाद में बेस का नाम दिया जाता है। तो इस तरह से आप लोग को कलर को रीड करना है। तो चलिए अब हम देखते हैं हमारे व्हाइट बोर्ड पर कि जो हमारा कलर का जो ट्यूब होता है उस डेप्थ में हमारा कितना परसेंट हमारा रिफ्लेक्शन होता है और कितना परसेंट हमारा डेप्थ होता है। Then उसमें जो दो टाइप्स के जो रिफ्लेक्शन दिए होते हैं इसमें से कौन सा परसेंटेज ज्यादा होता है और कौन सा रिफ्लेक्शन हमारा कम होता है, सारा कुछ डिटेल में हम हमारे व्हाइट बोर्ड पर देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि जो हमारा कलर ट्यूब्स होता है उसमें डेप्थ कितना है और रिफ्लेक्शन कितना है। तो सबसे पहले हम लोग एक फैशन शेड का नंबर लेते हैं, जैसे कि हम लोग लेते हैं eight point three four copper gold light blonde. तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये हमारा बेस है और ये हमारे दोनों रिफ्लेक्शन है। तो अगर एक कलर ट्यूब्स है तो उस कलर ट्यूब्स में हमारा बेस कितना होगा, रिफ्लेक्शन कितना होगा, ये जानने के पहले सबसे पहले आप लोग को पता रहना चाहिए कि हमें इसे किस तरह से समझना है कि इन दोनों में से रिफ्लेक्शन हमारा कौन सा ज्यादा हमारे ट्यूब्स में होता है। उसके बाद में यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल लिया जिससे आप लोग को डिटेल में समझ में आएगा। तो ये तो हमारा हो गया बेस जो कि लाइट ब्लॉन्ड हो गया। Then उसके बाद में यहाँ पर आप लोग का जो कॉपर है, ये कॉपर आप लोग का माइनर हो गया। इसमें हमारे ट्यूब में माइनर हमारा जो है ये कॉपर है फोर नंबर। Then हमारा जो थ्री नंबर है ये मेजर टोन हो गया, यानी कि हमारा जो मेजर टोन है वो हमारा थ्री है और हमारा जो बेस कलर है ये तो आप लोग को पता ही है, बेस कलर हमारा लाइट ब्लॉन्ड।
तो हमारा जो रिफ्लेक्शन है वो गोल्ड का थोड़ा ज्यादा दिखेगा और ये हमारा कॉपर वो माइनर है तो ये हमारा थोड़ा सा कम दिखेगा। यानी आप लोग इसे प्राइमरी बोल सकते हो, देन उसके बाद में सेकेंडरी। आप लोग प्राइमरी और सेकेंडरी जो कलर मैंने बताया उसमें मत जाइए। प्राइमरी यानी कि पहला आप लोग को रिफ्लेक्शन ये दिखेगा, उसके बाद ये आप लोग को ये दिखेगा। यानी कि अगर ये आप लोग को 40% दिख रहा है तो ये आप लोग को सिर्फ 10% दिखेगा। इस तरह से आप लोग समझिए कि ये मेजर टोन है, ये माइनर टोन है और ये हमारा है हमारा बेस कलर। बेस कलर तो जैसे कि आप लोग को पता है कि सब चीज का बेस कलर एक ही होता है, चाहे कोई भी ब्रांड का आप लोग की कंपनी का ट्यूब हो। तो चलिए अब यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि यहाँ हमने लिया है फाइव नंबर लाइट ब्राउन। तो लाइट ब्राउन में हमारा एक ट्यूब है, तो जो हमारा ट्यूब है उसका डेप्थ यानी कि जो बेस कलर में जो हमारा लाइट ब्राउन, ये पूरा बेस हमारा हंड्रेड परसेंट लाइट ब्राउन ही होगा, इसमें कोई भी हमारा रिफ्लेक्शन नहीं है, कोई भी टोन नहीं है। देन सेकेंड हमारा है five point five, five point five यानी कि यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा मोहगनी देन लाइट ब्राउन है, तो हमारा मोहगनी जो रिफ्लेक्शन है वो कितना होगा। तो यहाँ पर आप लोग को बता दूं कि हमारा जो रिफ्लेक्शन है, रिफ्लेक्शन हमारा सिर्फ ट्वेंटी परसेंट रहेगा और हमारा जो फाइव नंबर जो हमारा लाइट ब्राउन है, ये हमारा बेस जो है ये हमारा एटी परसेंट तक हमारा एक ट्यूब में फाइव पॉइंट फाइव के एक ट्यूब में हमारा बेस जो है एटी परसेंट रहेगा, ट्वेंटी परसेंट रिफ्लेक्शन। देन तीसरा नंबर यहाँ देखते हैं हम लोग फाइव पॉइंट सिक्स टू यानी कि इनरिसेंट रेड लाइट ब्राउन। तो यहाँ पर अगर आप लोग को समझना है कि हमारा रेड कितना है और हमारा जो टू नंबर का वॉयल है यानी इनरिसेंट कितना हमारे एक ट्यूब में होगा, तो अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ हमारा जो ट्यूब है इसमें आप लोग का तो फिफ्टी परसेंट तो पहले आप लोग का बेस कलर होगा यानी कि फाइव नंबर हो गया। देन सिक्स और टू में जैसे कि मैंने यहाँ पर आप लोग को बताया कि ये मेजर टोन है, देन ये माइनर टोन है, तो मेजर टोन हमेशा ज्यादा होता है माइनर टोन से, तो हमारा जो मेजर टोन होगा वो हमारा होगा थर्टी परसेंट, हमारा सिक्स नंबर यानी कि रेड और टू नंबर जो हमारा वॉयलेट यानी कि इनरिसेंट है ये हमारा ट्वेंटी परसेंट रहेगा। देन उसके बाद में ये हमारे जो कलर ट्यूब्स है, कलर ट्यूब्स के बारे में बता रहा हूँ तो डिटेल में समझिए और ध्यान से देखिए। देन उसके बाद में हमारा फोर्थ है फाइव पॉइंट डबल फाइव। अब फाइव जैसे कि आप लोगों को पता है कि मोहगनी है लॉरियल में, रिफ्लेक्शन है, पॉइंट्स के जो हमारा राइट साइड होता है वहां पर रिफ्लेक्शन होता है, लेफ्ट साइड में हमारा जो बेस होता है। ये मैं आप लोग को इसके पहले वाले वीडियो में पूरा डिटेल में बताया हूं, अगर आप लोग ने नहीं देखी होगी तो वो वीडियो जाकर जरूर देखना। तो यहाँ पर जो डबल फाइव है, डबल फाइव यानी कि ट्रू मोहगनी, जैसे कि आप लोग को यहाँ पर जीरो के बारे में भी बताऊंगा, तो पहले आप लोग यहाँ देखिए जब डबल फाइव आए तो ट्रू मोहगनी, देन हमारा ये बेस है, तो यहाँ पर आप लोग का जो बेस होगा फिफ्टी परसेंट बेस आएगा जो हमारा डेप्थ है, देन हमारा डबल फाइव जो है मोहगनी वो फिफ्टी परसेंट आएगा।
जो कि ट्रू मोहगनी बोलेंगे। देन यहाँ पर अब आते हैं जीरो पर। तो जीरो पर आप लोग को पता है कि जब जीरो हमारा जो नंबर है उसके जब पीछे लगते हैं तो इसका डिमांड बढ़ जाता है, आगे की तरफ लगता है तो डिमांड कम होता है। उसी तरह यहाँ पर भी है 5.06, यानी कि हमारा नेचुरल रेड है, नेचुरल रेड लाइट ब्राउन। तो इसमें आप लोग का जो डेप्थ आएगा, डेप्थ आप लोग का ज्यादा आएगा और यहाँ पर नेचुरल होने की वजह से काफी कम हमारा जो रेड का इसमें टोन है। तो हमारा रेड का टोन जो है वो काफी कम होने की वजह से यहाँ पर आप लोग सिर्फ 20% ले सकते हो या फिर आप लोग 10% भी रख सकते हो और 80% हमारा पूरा डेप्थ रहेगा। देन उसमें बाद हमारा जब जीरो हमारे सिक्स के पीछे की तरफ लग रहा है तो आप लोग यहाँ पर देखोगे कि हमारा सिक्स का डिमांड यानी कि रेड का डिमांड कितना बढ़ने वाला है, यानी कि जो हमारा फाइव नंबर है, फाइव नंबर लाइट ब्राउन और उसके बाद में सिक्स जीरो हमारा इंटेंस रेड हो जाता है। इंटेंस रेड यानी कि सिक्स जब आप लोग को सिक्स नंबर्स के आगे लग रहा है, नंबर्स के पीछे लग रहा है, तब हमारा यहाँ पर जो नंबर्स है यानी कि जो रिफ्लेक्शन है वो इंटेंस हो जा रहा है। तो यहाँ पर हमारा फिफ्टी परसेंट हमारा इंटेंस होने की वजह से रेड हमारा फिफ्टी परसेंट है, सिक्स जीरो जैसे कि सिक्स पता है आप लोग को, iridescent copper ash, iridescent gold, copper, mahogany, red, तो सिक्स हमारा रेड होता है। उसके बाद में फाइव नंबर हमारा जो बेस है वो फिफ्टी परसेंट यहाँ पर रहेगा। तो यह पूरा डिटेल में आप लोगों को समझ में आ गया होगा और नंबरिंग सिस्टम भी समझ में आ गई होगी कि एक ट्यूब में हमारा जिस तरह से पॉइंट, जिस तरह से रिफ्लेक्शन होता है, उसमें माइनर टोन कौन सा होता है, मेजर टोन कौन सा होता है, और देन उसके बाद में हमारे एक ट्यूब में कितना परसेंट रिफ्लेक्शन होता है और कितना परसेंट डेप्थ होता है। आई होप कि दोस्तों आप लोग को ये कलर ट्यूब्स का पूरा डिटेल में नॉलेज बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट्स कर देना और वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, तभी आप लोग को पूरा वीडियो समझ में आएगा। नेक्स्ट वाला वीडियो हमारा इस डेवलपर के ऊपर होगा, जो कि हमारा हाइड्रोजन पेरोक्साइड के ऊपर पूरा डिटेल में हम लोग बात करेंगे कि हमारा डेवलपर हमें किस तरह से यूज किया जाता है और इसका जो हमारा यूज है वो कितने परसेंट तक हमें एक अच्छा रिजल्ट दे पाएगा और इसका mixing Ratio हम फिर से एक बार बात करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना प्यार इसी तरह बनाए रखना। नेक्स्ट वीडियो आप लोग के लिए बहुत जल्द आएगी, तो वेट करिए, लाइक जरूर करना।